नमस्कार, VS Kitchen में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब अच्छे से होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी एक और रेसिपी, तो वो है दाल की पूरी या दाल की कचौरी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ये दाल ली है, ये मैंने शाम को बनाई थी, तो ये हमारे पास बच गई थी। ये एक कटोरी मैंने दाल ली है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे गेहूं का आटा। यहाँ पे मैं ये दो कप गेहूं का आटा ले रही हूँ। और अब हम इसमें कोई पानी ऐड नहीं करेंगे। यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मसाला। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून नमक और वन फोर टी स्पून डाल दूँ मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर। और अब हम इसमें और कोई भी गरम मसाला या धनिया पाउडर नहीं डालेंगे, क्योंकि वो मैंने दाल को बनाते वक्त उसमें सब मसाले डाल दिए। तो यहाँ पे ले रही हूँ मैं थोड़ी सी अजवाइन। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं, पर अगर आप इसे डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे एक चम्मच लिया है मैंने तेल। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करके इसका डो रेडी कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे इसका डो रेडी कर लिया है। ना तो ये बहुत पतला होना चाहिए और ना ना ही बहुत टाइट। हमने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया है। अगर आपको थोड़ा सा सख्त लगे और दाल ना हो तो आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगा के हम इसको अच्छे से मसल लेंगे आटे को। और अब हम इसे सात से आठ मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। ये आटा हमारा बिल्कुल रेडी है। मैं इसे सात आठ मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दूँगी। तो लीजिए सात से आठ मिनट हो गए हैं। ये हमारा आटा बिल्कुल रेडी है। तो मैं इसकी गोल गोल लोई बना लूँगी, जिस तरह से हम पूरी के पेड़े बनाते हैं। और ये बहुत ही सिंपल और आसान रेसिपी है। और अगर आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो लीजिए इसे बेलते टाइम आप सूखा आटा ना यूज़ करें, थोड़ा सा तेल लगा लें आप चकले पे और इसे आराम से बेल लें। बिल्कुल आसानी से रेडी हो जाएगी। और ये तेल हमने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। जब आप ये पूरी बनाएं तो तेल हमारा फुल तेज़ गर्म होना चाहिए। तो देखिए इस तरह से आप थोड़ा सा प्रेस करके इसको पूरी को फुला लें। तो देखिए कितनी आसानी से हमारी कितनी फूली फूली दाल की पूरी या कचौरी रेडी हो गई है। अब आप इसको अच्छे से चलनी से निकाल लें, इसे डार्क ना करें। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी पूरी हमारी रेडी हो गई। तो इसे निकाल लेंगे हम बाहर। तो इसी तरह से मैं ये दूसरी पूरी भी फ्राई कर रही हूँ। आप हल्के से इसको प्रेस करें चलनी से, तो ये अपने आप ही फूल जाएगी। तो देखिए कितनी फटाफट हमारी daal wali puri रेडी हो गई है।
तो आप इसे चाय के साथ भी ले सकते हैं और इसको खाने के लिए किसी सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं है। इसे सॉस या ग्रीन चटनी के साथ आप किसी भी टाइम इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास लेफ़्ट ओवर में दाल बची जाती है तो उससे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पूरी रेडी हो जाती है। तो लीजिए, ये पूरियाँ मैंने तैयार कर ली हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए थैंक यू.